Hello everyone, welcome back to my channel one vision MBBS। देखिए, इससे आगे के Previous Video में हमने देख लिया था Apoptosis की डेफिनेशन के बारे में, मतलब कि Apoptosis क्या है। ओके, फिर हमने देखे थे उसके कॉजेज के बारे में, फिर हमने पढ़े थे उसकी मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स के बारे में। ओके, तो देखिए इस Video में हम देखने समझने वाले हैं कि जो हमारी बॉडी में Apoptosis जो हमने समझा था ना कि होता है हमारी बॉडी में, फिजियोलॉजी और Pathology, ओके, फिजियोलॉजिकल Apoptosis और पैथोलॉजिकल Apoptosis के जो हमने एग्जाम्पल देखे थे ना, वो किस तरह से होता है वो अब हम समझने वाले हैं मैकेनिज्म के थ्रू। ओके, ठीक है, तो चलिए समझते हैं हम Mechanism of Apoptosis के बारे में। देखिए, जो मैकेनिज्म है Apoptosis की वो तीन फेज में होती है। कौन कौन से? Initiation, execution and removal of dead cells. Okay, तो इन तीन फेज में पूरा का पूरा Apoptosis हमारा होता है। अब देखिए, जब Apoptosis होता है तो Apoptosis में दो एंजाइम के थ्रू ये Apoptosis होता है। एक है हमारा कास्पेजिस, दूसरा है एंडोन्यूक्लिएज। ठीक है, तो चलिए अब हम समझते हैं पहले इन दोनों एंजाइम के बारे में। तो देखिए, कास्पेज में आप देख रहे हैं ना, देखिए कास्प का स्पेलिंग देखिए, एक ये सी है और ए एस पी है। तो देखिए सी का मतलब it contain cysteine, मतलब कि सिस्टीन का बना हुआ है, और A S P, A S P का मतलब क्या हुआ, एस्पार्टिक एसिड, मतलब कि जो ये कास्पेज है ना वो क्या करता है, it cleaves near aspartic acid residue, मतलब कि कोई भी प्रोटीन मॉलिक्यूल है जिस जिसमें एस्पार्टिक एसिड प्रेजेंट है ना, जहाँ पे, उस जगह पे ये कास्पेज क्या करता है, क्लीवेज कर देता है, वहां से तोड़ देता है। ठीक है, तो ये उसका काम हो गया। तो जो ये कास्पेज है हमारी बॉडी में वो दो तरह के होते हैं, एक है इनिशिएटर और एक है एग्जीक्यूशनर। इनिशिएटर का मतलब क्या हुआ, Initiation फेज में काम करता है, और एग्जीक्यूशनर का मतलब क्या हुआ, एग्जीक्यूशन फेज में काम करता है। ठीक है, तो जो इनिशिएशन इनिशिएटर कास्पेज है वो कौन कौन से है, कास्पेज नंबर एट, नाइन और टेन है वो इनिशिएटर है, और थ्री सिक्स कास्पेज थ्री सिक्स सेवन है वो एग्जीक्यूशनर है। तो ये हो गए हमारे कास्पेज के बारे में। आपको ये याद रखना पड़ेगा कि इनिशिएटर कास्पेज कौन कौन से हैं और एग्जीक्यूशनर कास्पेज कौन कौन से है। ठीक है, ये हो गया हमारे कास्पेज के बारे में। अब हम समझते हैं एंडोन्यूक्लियस के बारे में। देखिए एंडोन्यूक्लियस तो आप ट्वेल्थ में भी पढ़ गए पढ़े हैं ना कि वो क्या करता है, हेल्प इन डीएनए ब्रेकडाउन, मतलब कि डीएनए को अब अगर आपको तोड़ना है तो वो कौन सा एंजाइम वो इंपॉर्टेंट है वो है हमारा एंडोन्यूक्लिएज। और एंडोन्यूक्लिएज की में वजह से क्या होता है, डीएनए ब्रेकडाउन, और वो देता है हमारा स्टेप लेडर पैटर्न। मतलब कि क्या हुआ कि एंडो, आपने ट्वेल्थ में पढ़ा ही होगा ना कि जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस कर जब हम करते हैं ओके एंडोन्यूक्लियोज की प्रेजेंस में, तो हमें क्या मिलता है, स्टेप लेडर पैटर्न मिलती है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा एंडोन्यूक्लिएज का काम। अब हम देखते हैं factors in apoptosis. Factors in apoptosis का मतलब क्या हुआ कि ऐसे कुछ फैक्टर्स हैं हमारी बॉडी में जो या तो फिर Apoptosis को रेगुलेट करते हैं या फिर Apoptosis को इनिशिएट करते हैं। ठीक है, तो हम पढ़ते हैं कौन कौन से फैक्टर्स है जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है Apoptosis के लिए। तो देखिए तीन तरह के हम हमारी बॉडी में फैक्टर्स पाए जाते हैं। एक है हमारा प्रो एपोप्टोटिक फैक्टर्स, दूसरा है एंटी एपोप्टोटिक फैक्टर्स और एक है रेगुलेटेड इनिशिएटर्स ऑफ Apoptosis. ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं pro apoptotic. Pro apoptotic factors का मतलब क्या हुआ कि ऐसे फैक्टर्स जो हमारे Apoptosis स्टार्ट होने के लिए, मतलब कि उसके इनिशिएटर्स है, स्टार्ट होने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ठीक है, कौन कौन से, बाक्स और बाक। नेक्स्ट हमारा anti apoptotic factors. Anti apoptotic factors का मतलब क्या हुआ कि ऐसे फैक्टर्स जो हमारी बॉडी में प्रेजेंट है वो क्या करते हैं, Apoptosis को रेजिस्ट करते हैं, मतलब कि Apoptosis को रेगुलेट करते हैं। कौन कौन से हैं, B C L two, B C L X L and M C L one. और last one is the regulated initiators of apoptosis, मतलब कि ये ऐसे फैक्टर्स हैं जो रेगुलेटेड है। अगर ये जो सारे फैक्टर्स है ना, बीम है, बीड है, बेड है, पुमा और नोक्सा, ये सारे के सारे अगर अप रेगुलेट हो गए तो ये क्या करते हैं, इनिशिएट कर देते हैं हमारी बॉडी में Apoptosis को। ठीक है, तो आपको ये सारे के सारे फैक्टर्स याद रखने पड़ेंगे। देखिए एक बार देख लेते हैं, प्रो एपोप्टोटिक में कौन सा है, बाक्स और बाक, इसी तरह से आप याद रखना। एंटी एपोप्टोटिक में B C L two family, ऐसे याद रखना, B C L two family कौन कौन से, B C L two, B C L X L and M C L one. और रेगुलेटेड इनिशिएटर ऑफ Apoptosis में Bim, Bid, Bad, Puma, Noxa. Okay, इसी तरह Bim, Bid, Bad, Puma, Noxa, इसी तरह याद रखना। अब हम देखते हैं फेजेस। ओके, सबसे पहले Initiation. ओके, सबसे पहला फेज देखते हैं Initiation. तो Initiation दो तरह से होता है, एक है हमारा Mitochondrial Pathway या फिर आप कह सकते हैं इंट्रिंसिक पाथवे, दूसरा है हमारा Death Receptor Mediated Pathway या फिर आप कह सकते हैं एक्सट्रिंसिक पाथवे।
ठीक है, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं Mitochondrial Pathway, मतलब कि intrinsic pathway of the Apoptosis. तो देखिए Mitochondrial Pathway है हमारी बॉडी में, इन दोनों पाथवे में से 90% जो Apoptosis होता है ना वो किस पाथवे के थ्रू होता है, वो होता है हमारा इंट्रिंसिक पाथवे या फिर Mitochondrial Pathway के थ्रू ही होता है। ठीक है, 90%। Most common organelle affected in Apoptosis is mitochondria. मतलब कि अगर Apoptosis हुआ तो मोस्ट कॉमनली कौन सी ऑर्गेनल अफेक्ट होती है, मोस्ट कॉमन अफेक्ट होती है हमारे माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, तो देखिए डायग्राम सब समझते हैं हम पूरा का पूरा कि देखिए ये है हमारा माइटोकॉन्ड्रिया, और देखिए माइटोकॉन्ड्रिया में हमारा क्या प्रेजेंट है, साइटोक्रोम सी। अगर ये साइटोक्रोम माइटोकॉन्ड्रिया में से अगर साइटोप्लाज्म में आ जाएगा, ओके, समझना अच्छी तरह से, अगर ये माइटोकॉन्ड्रिया में, कॉन्ड्रिया में जो साइटोको-, साइटोक्रोम सी प्रेजेंट है, अगर ये साइटोप्लाज्म में आ जाता है ना, तो ये क्या करता है, इनिशिएट कर दा-, कर देता है हमारे Apoptosis को। देखिए यही लिखा है मैंने, if cytochrome C come out of mitochondria into the cytoplasm it will result in Apoptosis. ठीक है, तो अब हम समझते हैं पूरा का पूरा पाथवे किस तरह से Apoptosis होता है, मतलब कि Mitochondrial Pathway of the initiation. देखिए सबसे पहले हम नॉर्मल सेल में क्या होता है ना वो समझ लेते हैं, तो आप अच्छी तरह से Apoptosis को एबनॉर्मल सेल में भी पढ़ पाएंगे। ठीक है, तो देखिए नॉर्मली क्या होता है हमारी बॉडी में कि जो हमारी permeability of the outer mitochondrial membrane is depends on the BCL2 family protein. मतलब कि जो हमारे आउटर माइटोकॉन्ड्रिया है ना, ये आउटर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन ये रेगुलेट होती है, मतलब कि इसकी जो परमिएबिलिटी है ना वो किसके ऊपर डिपेंडेंट होती है, BCl2 family के द्वारा रेगुलेटेड होती है। ठीक है, कौन कौन से BCl2 protein, BCl2, BCLXL और MCL1, ये क्या करते हैं, जो आउटर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन है उसकी परमिएबिलिटी को मेंटेन रखते हैं। उसकी वजह से क्या होता है कि जो हमारे माइटोकॉन्ड्रिया में साइटोक्रोम सी है उसका लीकेज नहीं होता, मतलब कि वो साइटोप्लाज्म में नहीं आता, तो उसी की वजह से नॉर्मल सेल में नॉर्मली Apoptosis नहीं होता। ठीक है, अब क्या होता है in abnormal cell, abnormal cell means अगर डीएनए डैमेज हो गया सेल में, या फिर रेडिएशन हो, रेडिएशन की वजह से सेल एबनॉर्मल हुआ, या फिर कुछ इन्फेक्शन हुआ हमारी बॉडी में, हमने देखा था ना इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन है, एड्स का इन्फेक्शन है। ठीक है, तो अगर इन सब इन्फेक्शन में क्या होता है कि जो हमारे रेगुलेटेड प्रो एपोप्टोटिक इनिशिएटर है ना, वो क्या कर हो जाते हैं, एक्टिवेट हो जाते हैं। कौन कौन से हमने देखा था ना, बैक्स और बैक, वो एक्टिवेट हो जाते हैं। तो उनके एक्टिवेशन से क्या होता है, oligomerization of the Bax and Bak, इन दोनों का ओलिगोमराइजेशन हो जाता है, ठीक है। और ओलिगी ओलिगोमराइजेशन के बाद क्या होता है, formation of the Bax and Bak channel. देखिए यहाँ से इस तरह से इनर और आउटर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन के बीच में इस तरह से चैनल का फॉर्मेशन कर देते हैं, इसे हम कहते हैं बैक्स और बैक चैनल, ठीक है। और इसी चैनल के थ्रू, इसी चैनल के थ्रू जो यहाँ पे साइटोक्रोम सी होता है ना हमारे माइटोकॉन्ड्रिया में, वो साइटोप्लाज्म में आ जाता है, ठीक है। देखिए यही लिखा है, membrane loses its permeability and leakage of the cytochrome C. और साइटोक्रोम सी का लीकेज होने के बाद ये साइटोप्लाज्म में आ जाता है, और साइटोप्लाज्म में आने के बाद क्या करता है, ये जो साइटोक्रोम सी है वो ए पाफ वन के साथ बाइंड करता है, ओके। इस ए पाफ वन के साथ बाइंड करता है जो हमारे साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होता है, और इसके साथ बाइंड करने के बाद क्या फॉर्म करता है, एपोप्टोसोम फॉर्म करता है। मतलब कि साइटोक्रोम सी और एपाफ वन की बाइंडिंग को हम क्या कहते हैं, एपोप्टोसोम कहते हैं। और ये एपोप्टोसोम क्या करता है, वो कास्पेज नाइन को इनिशिएट करता है। और हमने देखा था ना कास्पेज नाइन क्या है, इनिशिएटर कास्पेज है। तो ये हो गया हमारा इनिशिएशन फेज। अब ये कास्पेज नाइन क्या करता है, वो स्टिम्युलेट करता है हमारे कास्पेज थ्री सिक्स सेवन जो हमारे एग्जीक्यूशनर कास्पेज थे ना, तो इनको एक्टिवेट करता है और ये it will leads to apoptosis, ठीक है। ये हो गया हमारा पूरा का पूरा Apoptosis. एक बार फिर से देख लीजिए, डीएनए डैमेज, रेडिएशन और इन्फेक्शन की वजह से क्या हुआ, प्रो एपोप्टोटिक फैक्टर्स एक्टिवेट हो गए, उन्होंने ओलिगो ओलिगोमराइजेशन किया और बैक्स बैक चैनल का फॉर्मेशन हुआ, उसकी वजह से साइटोक्रोम सी का लीकेज हुआ, वो ए पाफ वन के साथ बाइंड होके क्या बना देता है, एपोप्टोसोम। एपोप्टोसोम ने कास्पेज नाइन मतलब कि इनिशिएटर कास्पेज को एक्टिवेट किया और इनिशिएटर कास्पेज ने एग्जीक्यूशनल कास्पेज को एक्टिवेट किया और apoptosis, it will result in apoptosis, ठीक है। तो ये हो गया हमारे एबनॉर्मल और नॉर्मल सेल में हमने देख लिया Apoptosis किस तरह से होता है, ओके। तो ये हो गया हमारा माइटोकॉन्ड्रियल मतलब कि इंट्रिंसिक पाथवे। अब हम देखते हैं सेकंड हमारा डेथ रिसेप्टर मीडिएटेड पाथवे, या फिर आप कह सकते हैं extrinsic pathway of the initiation phase of the apoptosis. जो ये डेथ रिसेप्टर मीडिएटेड पाथवे है ना, it is activated by activation of plasma membrane death receptor. मतलब कि ये किससे एक्टिवेट होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन डेथ रिसेप्टर के थ्रू एक्टिवेट होता है, इसीलिए इसे कहते हैं डेथ रिसेप्टर मीडिएटेड पाथवे, ठीक है। देखिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन डेथ रिसेप्टर कौन कौन से हैं, आपको कौन कौन से याद रखने हैं, T N F R one और सी डी नाइन्टी फाइव, इन दोनों को आपको रट ही देना है, ठीक है।
अब हम समझते हैं कि एक्सट्रिंसिक पाथवे किस तरह से होता है। देखिए हमारी बॉडी में क्या होता है, टी लिम्फोसाइट, जिसके ऊपर होता है फास लिगेंड, ठीक है। और जो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन डेथ रिसेप्टर होते हैं ना, उसके ऊपर क्या होता है, फास। तो जब ये फास है वो फास लिगेंड के साथ बाइंड करता है और उसी की वजह से जो हमारे प्लाज्मा मेम्ब्रेन डेथ रिसेप्टर है ना, उसके ऊपर क्या होता है, डेथ डोमेन प्रेजेंट होते हैं। तो ये जो फास है वो फास लिगेंड के साथ जब बाइंड करता है तो वो क्या करता है, एक्टिवेट कर देता है हमारे डेथ डोमेन को। और डेथ डोमेन एक्टिवेट होने से क्या होता है, तीन और तीन या फिर चार डेथ डोमेन एक दूसरे के नजदीक आते हैं और बाइंड कर जाते हैं, कंबाइन करते हैं। और क्या करते हैं, इसकी वजह से क्या होता है, Fas associated death domain activate हो जाते हैं, ठीक है। इसका फॉर्मेशन हो जाता है, ऐसा भी आप कह सकते हैं, फास एसोसिएटेड डेथ डोमेन का फॉर्मेशन होता है। और इसका फॉर्मेशन होने से क्या होता है, ये कर एक्टिवेट करता है हमारे प्रो कास्पेज 8 को कास्पेज 8 में कन्वर्ट कर देता है। Okay, Fas associated death domain क्या करता है, प्रो कास्पेज 8 को कास्पेज 8 में कन्वर्ट कर देता है, जिसे हम कहते हैं इनिशिएटर कास्पेज। अब जो ये इनिशिएटर कास्पेज है वो क्या करता है, कास्पेज 3 6 7 मतलब कि एग्जीक्यूशनर कास्पेज को एक्टिवेट करता है। और ये एग्जीक्यूशनर कास्पेज फेज फिर क्या करता है, एग्जीक्यूशन फेज को एक्टिवेट करता है और it will leads to apoptosis, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सेकंड पाथवे, एक्सट्रिंसिक पाथवे। देखिए हमने समझ लिया ना कि Apoptosis किस तरह से होता है। तो मान लीजिए किसी भी सेल में Apoptosis हो गया, तो अब ये सेल का हमारी बॉडी में क्या काम, तो अब इस बॉडी सेल का जो एपोप्टोटिक सेल है उसका क्या होता है वो हम समझते हैं। अगर एक बार हमारी बॉडी के किसी भी सेल में एपोप्टो-, Apoptosis हो गया ना, तो फिर क्या होता है, रिमूवल हो जाता है उस डेड सेल का। ओके, Apoptosis होने के बाद तो सेल डेड ही हो जाता है, तो उसके बाद उसको रिमूव कर दिया जाता है। And this removal is done by the phagocytosis. और हमारी बॉडी में फेगोसाइटोसिस के अगर Apoptosis बॉडी का फेगोसाइटोसिस हुआ तो उस प्रोसेस को हम कहते हैं Efferocytosis. मतलब कि एपोप्टोटिक बॉडी के जो फेगोसाइटोसिस प्रोसेस है उसे हम कहते हैं Efferocytosis, ठीक है। तो अब हम समझते हैं कि रिमूवल किस तरह से होता है। तो देखिए फैक्टर्स फेवरिंग फेगोसाइटोसिस, मतलब कि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स है जो फेगोसाइटोसिस के लिए रिस्पॉन्सिबल है, किस सेल का, एपोप्टोटिक सेल का, मतलब कि डेड सेल का, ठीक है। तो सबसे पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन सा, एक्सप्रेशन ऑफ फॉस्फेटिडाइल सेरिन।
देखिए नॉर्मल सेल में क्या होता है कि नॉर्मल सेल में जो फॉस्फेटिडाइल सेरिन है वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है, present at the inner plasma membrane. देखिए इनर प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे प्रेजेंट होता है हमारा फॉस्फेटिडाइल सेरिन। लेकिन एपोप्टोटिक सेल में क्या हो जाता है, जो ये फॉस्फेटिडाइल सेरिन है it moves from inner to outer membrane. ठीक है, इनर मेम्ब्रेन से आउटर मेम्ब्रेन की ओर मूव कर देता है, तो उसे हम कहते हैं फॉस्फेटिडाइल सेरिन फ्लिप। एंड और ये जो phosphatidyl serine outer mitochondrial membrane पे आ गया ना, तो उस फॉस्फेटिडाइल सेरिन को हमारा जो मैक्रोफेज है वो आइडेंटिफाई कर देता है, और फिर आइडेंटिफाई करने के बाद उसे पता चल जाता है ना कि इस सेल का Apoptosis हुआ है, ये सेल डेथ है, तो मुझे उसको रिमूव कर देना है। तो फिर फेगोसाइटोसिस होगा और ये एपोप्टोटिक सेल का रिमूवल हो जाएगा। ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, ठीक है, फेगोसाइटोसिस की। सेकंड है सिक्रीशन ऑफ सोल्यूबल फैक्टर्स, मतलब कि थ्रोम्बोस्पॉन्डिन है, इस तरह के सोल्यूबल फैक्टर्स की थ्रू भी फेगोसाइटोसिस होता है। ठीक है, और natural antibody and protein of the complement system, मतलब कि नेचुरल एंटीबॉडी के थ्रू भी ये हो, इसका रिमूवल हो सकता है, और जो कॉम्प्लीमेंट सिस्टम के जो प्रोटीन्स है उसका उससे भी फेगोसाइटोसिस फेवर करता है। किस तरह से वो तो हमें पता ही है ना कि जो हमारे कॉम्प्लीमेंट सिस्टम के जो प्रोटीन्स है वो क्या करता है, एपोप्टोटिक बॉडी को कोट कर देते हैं, मतलब कि ऑप्सोनाइजेशन कर, करा देते हैं। तो उसी की वजह से क्या होता है, उसका फेगोसाइटोसिस फास्ट हो जाता है ना। तो ये हो गया हमारा removal of the dead cell. तो this is the mechanism of the phagocyte, sorry this is the mechanism of the apoptosis. अब हम देखते हैं कि हमारी बॉडी में Apoptosis हुआ तो अब हम उसे डायग्नोज कैसे करेंगे। ठीक है, तो हम डायग्नोज करेंगे इलेक्ट्रोफोरेसिस के थ्रू। ओके, और उससे हमें कौन सी पैटर्न मिलती है, हमें मिलती है स्टेप लेडर पैटर्न। दूसरी टेक्निक है हमारी टनल टेक्निक, इसके थ्रू भी हम डायग्नोज कर देते हैं। नेक्स्ट है क्रोमेटिन कंडेंसेशन, ये हमने देखा था ना, मोस्ट कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है क्रोमेटिन कंडेंसेशन। तो इसे हम कैसे देखेंगे, तो बाय स्टेनिंग कौन कौन सी, H N E and acridine orange, इन दोनों स्टेन के थ्रू हम इसे देख सकते हैं। ठीक है, और मोस्ट इंपॉर्टेंट है मार्कर, कौन सी, एनेक्सिन 5, ये याद रखना, annexin 5 is marker of apoptosis because it binds with phosphatidyl serine which is present in outer membrane of the apoptotic cell. ठीक है, तो ये हो गया हमारा Diagnosis. अब हम देखते हैं disorder associated with antibody, sorry disorder associated with abnormal apoptosis, मतलब कि Apoptosis अगर एबनॉर्मल हो गया तो हमारी बॉडी में कौन कौन से डिजीज, किस किस डिजीज में Apoptosis एबनॉर्मल है। ठीक है, तो सबसे पहले डिसऑर्डर विथ रिड्यूस Apoptosis, मतलब कि ऐसे कौन कौन से डिसऑर्डर है जिसमें Apoptosis डिक्रीज हो जाता है। ठीक है, It may allow survival of abnormal cell, मतलब कि अगर हमारी बॉडी में Apoptosis डिक्रीज हो गया है तो क्या होगा कि जो एबनॉर्मल सेल है वो डेड नहीं होंगे, और डेड नहीं होंगे तो क्या होगा, उसका सर्वाइवल इंक्रीज हो जाएगा, जैसे कि कैंसर है, ऑटो इम्यून डिजीज है, इस तरह से, ठीक है। नेक्स्ट है disorder with increased apoptosis. Okay, apoptosis अगर इंक्रीज हो गया तो क्या होगा, कौन कौन से डिजीज में ये हो सकता है? This will cause excessive loss of cell, मतलब कि Apoptosis इंक्रीज हो गया तो सेल डेथ इंक्रीज हो गई तो एक्सेसिव लॉस हो जाता है हमारा सेल का। एग्जाम्पल है neuro degenerative disease like Alzheimer, Huntington, Parkinson, ऐसे, ठीक है। Then ischemic injury in MI, stroke, and last one is death of the virus infected cell like AIDS, C D four plus T cell में होता है ना, उसकी डेथ करवा देता है ना, ज़्यादा C D four T cell हमारी बॉडी में क्या हो जाता है, उसकी नष्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये हो गया disorder associated with abnormal apoptosis. देखिए ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, इंपॉर्टेंट क्या है, इसके कॉजेज है, ठीक है, फिर उसकी मॉर्फोलॉजी है, और last one most important is mechanism and diagnosis. तो this is the all about of apoptosis. अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो please like, subscribe and share जरूर करना। और अगर आपको Apoptosis के नोट चाहिए तो मैंने Telegram, Facebook और Instagram सब पे रख दिया है, वहाँ पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं, ओके। और इन सभी सोशल मीडिया ग्रुप की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दी है। Thank you everyone, thank you for watching this video and keep watching.